महर जीवाल मिकी के कर्म भूमी, माता सीता के शरण भूमी और लवकुषके की भूमी पर हम सब के प्रणाम करताने बहुत बहुत बढ़ाई जाथियों, आजाजी के बाद के दसकों में बिहार की एक बहुत बड़ी चनोती रही है यहां से युवाओं का पलायन जब बिहार में जंगल राज आया, तो यह पलायन और ज्यादा बढ़ गया जंगल राज लाने वाले लोगों ने सीर्फ और सिर्फ अपने परिवार की चिंता की बिहार के लाकों बच्चों का भविश्या दाऊ उपर लगा दिया बिहार के मेरे नवजवान साफी, दूसरे राज्यों के दूसरे सहरों में रोजी रोटी के लिए जाते रहे किस तरह एक-एक नोकरी के बदले जमीनों पर कपजा किया गया क्या कोई भी व्यक्ति सामान ने मानवी को इस पकार से लूटने वालों को माप कर सकता है क्या क्या ऐसे लोगों को माप कर सकते है क्या बिहार में जंगल राज लाने वाला परिवार बिहार के युवाओं का सबसे बड़ा गुनेगार है जंगल राज के जिम्मेदार परिवार ने बिहार के लाखों नवजवानों से उनका भाग्य छिल लिया ये एंडिये सरकार है जो इस जंगल राज से बिहार को बचा कर इतना आगे लाई है साथियों एंडिये की डबल इंजीन सरकार का प्रयास है कि बिहार के युवा को यहीं बिहार में नोकरी मिले यहीं बिहार में रोजगार मिले आज दिन हजारों करोड उक्लों की परियोजनाओं का लोकारपन और सिलान्यास हुआ है उसके मूल में भी यही भावना है आखिर इन परियोजनाओं के सबसे बड़ी लाभारती स्पाउन है इसका सबसे अधिक लाभ उन नवजवानों को होगा जो अभी रोजगार करना चाहते हैं जो स्कूल कॉलेज में पढ़ रहे हैं आज गंगाजी पर छोल नेन के सिख्ष लेन के केबल आधारित पुरीच का सिलान्यास हुआ है बिहार में 22,000 करोड रुपिये से एक दरजन से अधिक पूल पर काम चल रहा है जिन में से पाँच पूल तो गंगाजी पर बन रहे हैं ये फूल ये चवडे रास्ते ही वही तो गिकाज का मार्ग बनाते हैं उद्द्योगों को लाते हैं ये जो पिजली से चलने वाली टेने चल रही है बंदे भारत जैसी आधोनिक टेने चलने लगी है ये गति किसके लिए हैं? ये उन नव जमानों के लिए हैं जिनके माता पिता ने ऐसी सुविदाओं के सपने देखे ये जो इंफ्रासेक्टर बन रहा है ये रोजगार का बहुत बड़ा माध्यम होता है इसमें मजदूर हो ड्राइवर हो सर्विसिस से जुड़े लोग हो इंजिरियर हो ऐसे अने छेत्रों के रोजगार इससे पैदा होता है यानि ये जो हजारों करोब रुपिय सरकार लगा रही है ये पैसा बिहार के सामान्य परिवारों के पास ही पहुचेगा इससे रेट, पत्तर, इट, सिमेंट, स्टील ऐसे अनेक उद्योगों को फैक्टरियों को छोटे छोटे दुकानों को बल मिलने वाला है साथियों ये जितनी भी नई ट्रेने चल रही हैं पत्रियां बीच रही हैं ये सब कुछ आज भारत में ही बन रहा है मेड इन इंडिया है यानि इसमें भी बारत के ही लोगों को रोजगार मिल रहा है पिहार में भी रेल इंजिन बनाने वाली आदुलिक फैक्टरियां एंडिये सरकार ने बनाई है आज पुरी दुनिया में डिजिटल इंडिया की बहुत बड़ी करता है और मैं आपको एक बात और बोलू आज कई विक्षित देशों में भी ऐसी डिजिटल व्यवस्ता नहीं है जो बेतिया में चमपारण में उपलब्द है विदेशी नेता जब मुझे मिलते हैं तो पूछते हैं कि मोदी जी आपने ये सब इतनी चल्दिक कैसे किया अगर उने कहता हूँ कि मोदी ने नहीं ये भारत के नवजवानों ने किया है मोदी ने तो भारत के हर युवा को उनके हर कदम पर साथ देने की गारंटी दी है और विट्सित बिहार के लिए आज यही गारंटी मैं बिहार के युवा को भी दे रहा हूँ और रवा जानते बानी है मोदी के गारंटी मने गारंटी पुरा होके के गारंटी साथियों एक तरफ नया भारत बन रहा है वहीं दूसरी तरफ आर्जेडी कॉंग्रेस और इनका इंडी गटबंदान अभी भी बिस्टवी सदी की दुनिया में चीरा है एंडी एकी सरकार कह रही है कि हम हर घर को सूर्य घर बनाना चाहते है हम चाहते हैं कि हर घर की छट पर सोलर प्लांट हो उससे वो घर भी कमाएं और उसे बिजली भी मुप्त मिलें लेकिर इंडी गटबंदान अभी भी लाल टैन की लौके ही परोसे दी रही है जब तक बिहार में लाल टैन का राज रहा तब तक सिर्फ एक ही परिवार की गरीबी मिटी एक ही परिवार समर्द हुआ साथियों आज मोदी ये सक्चाई बताता है तो ये मोदी को गाली देते हैं प्रस्टाचारियों से भरे इंडी गटबंदन का सब्चे बड़ा मुद्दा है मोदी का परिवार नहीं है ये लोग कहते हैं कि इंडी गटबंदन के परिवार वादी देताओं को लूटने का लाइसंस मिलना चाहिए क्या लूटने का लाइसंस मिलना चाहिए क्या मिलना चाहिए क्या आज भार रफना करपुरी ठाकुर्जी अगर होते तो ये उनसे भी यही सवाल पूटे जो मोदी से पूट रहे परिवारबाद और प्रस्ताचार के कट्टर समर्दर ये आज पुझे बापू, जेपी, लोहिया, बाबा साब अमबेडगर को भी कटगरे में खड़ा करते इन्होंने भी तो अपने परिवार को बढ़ावा नहीं दिया बलकि देज के हर परिवार के लिए जीवन खपा दिया साथियों आपके सामने वो व्यक्ति है जितने बहुत छोटी आयू में गर छोड़ दिया था किहार का कोई भी व्यक्ति किसी भी राज्य में रहें लेकिन छट पुझा पर दिवाली पर गर जरू नोड़ता है लेकिन में मोधी जिसने बच्पन में एक गर छोड़ दिया मेरा कौंसा गर है जहां मैं लोटू मेरे लिए तो पूरा भारत ही मेरा गर है हर भारत वासी मेरा परिवार है इसलिए आज हर भारतीय कह रहा है हर गरीब हर नवजवान कह रहा है मैं हूँ मोदी का परिवार मैं हूँ मैं हूँ हम बानी मोदी के परिवार साथ यो मैं गरीब की हर चिंता खत्म करना चाहता हूँ इसलिए मोधी अपने गरिब से गरिब परिवार को मुक्त राशन दे रहा है मुक्त इलाद की सुविला दे रहा है मैं चाहता हूँ कि महिलाओं की जिंदगी से कठिनाईयां कम हो इसलिए मोधी महिलाओं के नाम पक्के घर दे रहा है टॉइलेट दे रहा है बिजली पहुंचा रहा है गेस का करेक्शन लग रहा है नलकेशन ऐसी चीजों पर काम कर रहे हैं मैं चाहता हूँ कि मेरे देश के नवजवानों का भविश्या बहतर हो इसलिए मोदी रेकार्स इंख्या में मेडिकल कॉलेज बना रहा है एम्स बना रहा है आयाईटी बना रहा है आयायम बना रहा है ऐसे आज़ुनिक सिक्शन सुसान मेरे नवजवानों के पविश्य के लिए बना रहा है मैं चाहता हूँ मेरे देश के किसानों की आई बढ़े वो और ससकत हो इसलिए मोधी अपने अन्दाता परिवार को पूर्जा दाता और उर्वरक दाता बना रहा है आज बिहार समेथ देश भर में इथेनोल के प्लांट लगाए जा रहे है कोशिश यही है कि गन्ना किसानों धान किसानों की उपद से देश में गाड़ियां भी चले और किसानों की कमाई भी बढ़े कुद दिन पहले ही NDA सरकार ने गन्ने की खरिद का दाम 340 रुप्य प्रतिश क्विंटल कर दिया है कुद दिन पहले ही NDA सरकार ने दुनिया की सबसे बड़ी अनाज बंडारन योजना शुरू की है इसके तहट देश में बिहार में हज़ंगरों कोदाम बनाए जाएंगे बिहार के मेरे चोटे-चोटे किसान परिवारों का जीवन आसान हो इसके लिए पी-एम किसान सम्मान निदी के तहर भी उन्हें हजारों करोड रुपिय की मदद दी गई यहाँ बेटिया के ही किसानों को करीब-करीब 800 करोड रुपिय पी-एम किसान सम्मान निदी के मिले हैं और इन परिवारवादियों ने आपके साथ क्या किया, इसका एक उदावन मैं आपको देता हूँ, यहाँ बरवनी का खाद कारखाना कबसे बद्द पड़ा था? इन परिवारवादियों को कभी इसकी चिंता नहीं, मोदी ने किसानों को, मद्दुरों को इसे फिर से शुरू करवाने की गारंटी दीजी, आज यह खाद कारखाना अपनी सेवा दे रहा है और नव जवानों को रोजगार भी दे रहा है, और इसलिए ही लोग कहते हैं मोदी की गारंटी यानी गारंटी पूरा होने की गारंटी, साथियों चुलाओं में यह जो इंडी कड़बंदन वाले है न, उनको पता है, अब वो कही के रहने वाले नहीं है, और अपनी हार तै देख, इंडी कड़बंदन के निशाने पर, खुद भगवान राम भी आ गए है, यहां बेतिया में मा सीता की अनुभूती है, लवकुष की अनुभूती है, इंडी कड़बंदन के लोग, जिस तरह प्रभूसी राम और राम बंदर के विरुत बाते बोल रहे हैं, यह पूरे बिहार के लोग देख रहे हैं, और बिहार के लोग यह भी देख रहे हैं, कि भगवान से राम का अपमान करने वालों का साथ कौन दे रहा है यही परिवारबादी है जिनोंने दसकों तक राम लला को टेंट में रखा यही परिवारबादी है जिनोंने राम मंदिर न बने इसके लिए जीत और कोशिश की आज भारत अपनी विरासत अपनी संस्कृति का स अम्मान करा है